पूर्टारी में आपको पेपर प्लेट बनालते प्न मार्केट में काफी हैं लेकिन पेपर पलेट के रोऊ माठीट में बहुत कम है शाल이고 इसमें बनाफी कम है तो आपके लिए काफी बेहतर मौका है इस बिजनेश को शुरू करने का इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इसको बनाने के लिए कौन सी मशीन का यूज करते हैं कौन से रॉम मटेरियल का यूज होता है कितना इंवेस्टमेंट लगता है और कितना प्रॉफिट कमा सकते हैं इसमें कौ सिल्वर पेपर बनाने के काम में आता है जिसका यूज हम पेपर प्लेट मसीन में यूज करते हैं पेपर प्लेट बनाने के लिए तो यह सिल्वर पेपर जो बनता है लेमिनेशन करके बनता है तो इसमें कौन-कौन सा रॉम मेटेरियल्स यूज होता है और यह मसीन कैसे काम करता हैं यह क्राप पेपर का रॉल होता है जो की पीछे लगा होता है और उसके ऊपर में यह AGO फील्म होता है सिलवर कलर का कि दोनों आगे धीरे-धीरे जाता है और उसके बाद यहाँ पर गम लगा होता है जो कि गम यहां पे silver paper में जाता है और आगे ये दोनों को combine करता है, laminate करता है जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ इस machine का सबसे बड़ा benefit ये है कि इसमें lamination भी होता है और cutting भी होती है cutting होने के लिए यहां पे cutter लगा हुआ है आप देख सकते हैं कि कितना हमें cut करना है इसमें हम पर depend करता है कि हम कितने inch का material त्यार करते हैं इसमें 22 inch, 24 inch, 28 inch का material त्यार कर सकते हैं उसके हिसाब से इसको आगे पीछे किसका करके adjust करते हैं इसमें बहुत सारे adjustment है जब आप इस machine को खरीदने आएंगे तो आपको पूरी training दी जाएगी crop paper कैसे लगाते हैं B.O.P. film कैसे लगाते हैं gum कहाँ पे डालते हैं इसमें जो gum use करते हैं उसमें आधा पानी और आधा gum डाल करके mix कर लेते हैं उसके बाद मक्ट से machine में डालते हैं इसमें जो भी raw material यूज होता है वो सारी company provide करती है तो आप इनसे ले सकते हैं या आप अपने आसपास के supplier से contact कर सकते हैं जब हमारा silver paper laminate होता है तो उसके बाद उसको अपने requirement के हिसाब से cutter machine से cut करते हैं जिसी site का order हमारे पास होता है उस हिसाब से cut करते हैं अगर आप 24 इंच का crop paper यूज करते हैं तो 13 इंच और 11 इंच का दो roll में cut करते हैं तो उसके बाद आप अपने order के हिसाब से cutter का blade adjust कर आप अपना माल तयार कर सकते हैं तो जब हमारा product तयार हो जाता है तब इसे बेट करके हम इसे supply कर देते हैं इस machine से जो silver paper तयार होता है उससे paper plate दोना थाली आदी को बनाने में इस्तमाल किया जाता है जाद रखें कि इसमें जो material यूज होता है वो GSM पर depend करता है और उसकी price अलग लग होती है जेनरली market में जो machine available है वो lamination और cutter machine अलग लग होता है जिसकी price लगवक 5 लाग तक आती है बट इस machine का benefit यही है कि इस machine में cutter और lamination दोनों साथ साथ होता है और इसकी price भी बहुत कब इस machine को लेकर कि आप पैसे भी बचा सकते हैं और ज्यादा मुनाफ़क खमा सकते हैं machine को खड़िदने के लिए आप चेक से payment कर सकते हैं या company के account में online transfer भी कर सकते हैं पैसा pay करने के बाद machine आपके address पे transport के थूँ फेज दिया जाता है हाँ transportation charge आपको extra pay करना पड़ता है हाँ अब हम एक महेने का प्रफिट रिपूर्ट की बात कर लेते हैं यह जो मशीन है यह और नावर में प्रडक्शन करता है अगर इस मशीन को हम 10 आवर चलाते हैं तो 10 घंटे में 2000 kg मेटरियल तयार हो जाता है अगर हम एक महेने की बात कर लें तो एक महेने में 2000 कर लेंगे तो 60,000 kg मतलब 60,000 kg प्रोडक्शन हो जाता है इसकी प्रॉफिट की अगर बात करें तो इसकी जो सेलिंग प्रैस होती है उसमें दो रूपे का मुनाफ़ा हमें होता है एक किलो में तो अगर हम वन डे की बात करें तो 2000 kg हम एक दिन में बना लेते हैं तो 2000 kg करेंगे तो 4000 की रूपे हो जाता है तो हम एक दिन में 4000 रूपे इससे कमा सकते हैं अगर 30 देज की बात करें तो 4000 30 कर लेंगे तो यह एक लाग 20,000 रूपे हो जाएगा अगर इसमें हम प्रोडक्शन कॉस्ट जैसे इसमें जो रोमेट्रियली यूज होता है जो लेबर चार्ज है मैनस कर देते तो बसता है 90,000 रूपे इत मिंस कि हम एक महीने में कम से कम 90,000 रूपे से कमा सकते हैं अभी आपने देखा कि लेमिनेशन मशीन को यूज करके सिल्वर पेपर कैसे बनाते हैं इसको बनाने का प्रोसेस काफी आसान है मार्केटिंग के लिए आप अपने शहर मे अपने एरिया में जो भी पेपर प्लेट बनाने वाले हैं उनसे कॉंटक्ट कर सकते हैं तो अगर आप यह मशीन खरीद कर अपना बिजन शुरू करना चाहते हैं तो कमपनी का पांटक्ट नमबर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो आप उनसे संपर कर कोई भी जानकाई ले सकते हैं उमीद करते हैं कि इस वीडियो के थूँ हम आपको पूरी जानकारी दे पाए होंगे तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज प्लीज लाइक जरूर करें और जादा से जादा शेर करें ताकि दूसरों को भी इसका के साथ. Thanks for watching this video. Bye!